Hello friends, INVESTFOREVER में आपका एक बार फिर से स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले एक ऐसे स्टॉक से रिलेटेड जिसमें मैंने गलती करी है, ओके, उसे बेच के। आ, आपको मैंने वीडियो बना के दी थी बहुत पहले, ओके, मैंने आपको टारगेट बताए थे, वो मैं आप वीडियो आपको दिखाऊंगा। और आज और उसके लगभग वो टारगेट अचीव करने के लगभग वो शेयर वहां पर पहुंच चुका है। क्या करना चाहिए, बेचना चाहिए, खरीदना चाहिए, एक BREAKOUT STOCK भी उसे कह सकते हैं, बट वहां से एक रिस्क रिवॉर्ड रेशो होता है ना, वो यहाँ पर फेवरेबल नहीं बैठता अब खरीदने का। जब खरीदना था तब खरीद लेते तो अच्छा खासा पैसा बनता। तो अपनी उससे सीख क्या मिलती है उससे रिलेटेड भी बातें करेंगे। तो आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, जानते हैं तभी। बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े, चाहूंगा कि आप हमारे चैनल INVESTFOREVER इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर लीजिए ताकि इस तरीके के वीडियो डेली बेसिस से मिलते रहे। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें और जितना हो सके सपोर्ट करने की कोशिश करें। और ये एक वीडियो आ चुकी है, इस वीडियो को जाके देखिए। ओके, यहाँ पर डॉली खन्ना ने अपनी हिस्सेदारी बढ़ाई थी लास्ट क्वार्टर में और अच्छे खासे ये शेयर यहाँ पर अच्छे खासे रिटर्न देता हुआ नजर आ सकता है। एज वेल एज यहाँ पर हमारा ये नंबर दे रखा है, हमसे कांटेक्ट करना है, इस पर्टिकुलर नंबर पे आप हमें कांटेक्ट कर सकते हो। और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए क्योंकि बहुत मेहनत से स्टॉक चुन चुन के आपके पास लाए जाते हैं और सिखाया जाता है, और सीखने के बाद अगर आप यहाँ पर करेंगे काम तो पैसा बनता हुआ नजर आएगा। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की हेल्प लीजिए। जिस स्टॉक से रिलेटेड बातें करने वाले हैं उसका नाम है INDIA NIPPON ELECTRICAL। अब लोग कहेंगे कि यहाँ पर भाई ये शेयर भाग गया, आप क्यों बता रहे हो। ओके, डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पर ओपिनियन हो सकते हैं लोगों के। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, यहाँ पर मैं थोड़ा सा आऊंगा तो आपको यहाँ पर दिखाऊंगा कि इंडिया निपॉन, यहाँ मैं अगर यहाँ पर डालता हूँ, सर्च करता हूँ तो इंडिया निपॉन से रिलेटेड यहाँ पर वीडियो आई थी या नहीं आई थी, उससे रिलेटेड हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। तो देखिए इंडिया निपॉन कब, पांच महीने पहले यहाँ पर वीडियो आई थी, चार्ट ऑफ द वीक में मैंने यहाँ पर लिया था, debt free small cap share. Okay, यहाँ पर इस शेयर से रिलेटेड हमने बात करी थी। उस टाइम ये शेयर कहाँ चल रहा था उससे रिलेटेड भी यहाँ पर अगर बात करें तो ये शेयर यहाँ पर के आसपास ये शेयर चल, चलता हुआ नजर आ रहा था, लगभग चार सौ रुपए के आसपास ये शेयर यहाँ पर उस टाइम था। मेरी से क्या गलती हुई उससे रिलेटेड मैं बात करूंगा। तो यहाँ पर अगर मैं आप गलती बता देता हूँ कि ये शेयर मैंने लगभग यहाँ पर ही खरीदा था। ओके, यहाँ पर खरीदने के बाद ये शेयर नीचे आया, नीचे आने के बाद ऊपर ऊपर गया। ओके, यहाँ पर फिर मैंने यहाँ पर निकाल दिया। ओके, मैं और स्टडी कर, कर रहा हूँ, इस वजह से आ, मेरे से एक तरीके से कह सकते हो गलती हो गई, बट मैं सही टाइम पे यहाँ पर निकल गया था और निकलने के बाद शेयर नीचे आया और फिर ये मेरी नज़रों से हट गया। और जैसे ही ये मेरी शेयर नज़रों से हटा और अब यहाँ पर देख सकते हैं कि एक अच्छी खासी जंप यहाँ पर आई है और लगभग लगभग जो हमारे टारगेट थे यहाँ पर, यहाँ पर आप देख लीजिए वीडियो में लिखा है अस्सी परसेंट के रिटर्न कमाने का जबरदस्त मौका। तो अस्सी परसेंट के तो अभी तो नहीं, बट अगर हम यहाँ पर बात करें आ, मेरे हिसाब से अगर मैं अपने आ, उस लेवल से अगर बात करता हूँ तो लगभग लगभग आज ये शेयर लगभग सैंतीस परसेंट तक भागा था।
ओके, और अगर मैं यहाँ से बात करता हूँ कि अगर हम यहाँ पर नीचे से भी लेते हैं इस शेयर को, ओके, तो यहाँ पर कितने परसेंट के रिटर्न, लगभग सिक्सटी, सिक्सटी वन परसेंट के रिटर्न यहाँ पर बनते हुए नजर आते हुए दिखाई दिए और वो भी कितने दिन के अंदर अंदर, यहाँ पर एक महीना भी नहीं हुआ, एक महीने में सिक्सटी परसेंट के। जब शेयर चलना शुरू करता है ना तो वो देखता नहीं है, फिर एक अच्छे खासे रिटर्न तुरंत दे ही देता है। अब क्या करना है कि हमें इस लेवल पर जहाँ पर ये शेयर अब बहुत एक ही कुछ दिनों में ही साठ परसेंट भाग चुका है, तो क्या शेयर लेना चाहिए या नहीं, उससे रिलेटेड बातें करेंगे, जानेंगे इसका पर्टिकुलर कंपनी से रिलेटेड। पर बिफोर दैट वीडियो में आगे बढ़े, रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो हम बात कर रहे हैं इंडिया निपॉन की। इंडिया निपॉन की अगर मैं बात करूं, जैसे मैंने पहले भी यहाँ पर वीडियोस बनाई है और इसमें बताया कि manufacturing of ignition system two wheeler, three wheeler and portable engines. It was cooperative in 1984 and was converted into joint venture in 1986 uh, between Lucas India Services and wholly owned services Lucas uh, TVS Limited and Mahle Electric uh, Drives uh, Japan. तो ये कंपनी एक AUTOANCILLARY STOCKS है जो कि आप यहाँ पर समझ गए होंगे। और ये जो कंपनी बन यहाँ पर प्रोडक्ट बनाती है और यहाँ पर ऑटो इग्निशन से रिलेटेड ये कंपनी यहाँ पर प्रोडक्ट बनाती हुई नजर आती है, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं EGC controller, two wheeler, three wheeler के लिए ये सारे के सारे portable engine, power thriller as well trailer as well as general purpose engine बनाती हुई नजर आती है। uh, इनकी customer TVS, Hero, Piaggio and few others यहाँ पर दिखाई देती है। सेल्स परफॉर्मेंस, ये सब चीज यहाँ पर इस पर्टिकुलर कंपनी में अपने मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स और सब चीज यहाँ पर दे रखी है। एक बार इसकी वेबसाइट पर जाएंगे तो आपको चीजें और समझ में आएगी। लगभग फाइव एटी रुपीज का यहाँ पर फिफ्टी टू वीक हाई यहाँ पर आज के दिन में इसने लगाया है। लो की बात करें तेईस अगस्त को तीन सौ छब्बीस रुपए तक आ गया था, जैसे कि मैं आपको बता ही रहा था। और यहाँ पर अगर कुछ और पॉइंट्स की देखेंगे तो लगभग थर्टी टू परसेंट के शेयर यहाँ पर डिलीवरी बेसिस, मतलब ट्रेड ज्यादा हो रहा है, तो इस चीज को याद रखिएगा। अभी यहाँ पर रिस्क रिवॉर्ड बिल्कुल भी फेवरेबल नहीं है। यहाँ पर देखें तो अच्छी खासी रैली हो चुकी है और अच्छी कंपनी अच्छा खासा यहाँ पर डिविडेंड भी देती हुई नजर आती है। इसके अलावा कुछ पॉइंट्स की बात करेंगे तो सिक्सटी सिक्स परसेंट के शेयर यहाँ पर प्रमोटर्स के पास यहाँ पर नजर आते हैं। एक बार यहाँ पर इनकी वेबसाइट पर जाएंगे तो आपको यहाँ पर चीजें समझ में आएगी और यहाँ पर पता चलेगा कि यहाँ पर कंपनी क्या क्या किस किस तरीके के यहाँ पर प्रोडक्ट बना, बनाती है। यहाँ पर देख सकते हैं सारे के सारे जितने भी प्रोडक्ट्स होते हैं जो टीवीएस या बजाज या दूसरे auto two wheeler three wheeler में लगते हैं, वो यही कंपनी बनाती हुई नजर आती है। आ, तो ईवी में भी ये कंपनी यहाँ पर अच्छा खासा रोल प्ले करती हुई नजर आएगी। हीरो, पियागो, यहाँ पर ग्रीव्स, यहाँ पर एज वेल एज यहाँ पर महिंद्रा टू व्हीलर, टीवीएस, ये सारी की सारी कंपनी इन प्रोडक्ट में काम करती है। जैसे कि मैंने बताया था कि डेट फ्री कंपनी है, ओके, आरओसी आरओई इतना खास नहीं है, बट ऑटो के शेयर यहाँ पर चल रहे हैं, तो ऑटो के शेयर चल रहे हैं तो ये शेयर भी यहाँ पर अच्छा खासा परफॉर्म करेगा, जो कि ऑलरेडी कर चुका है। अब मार्केट कैप की बात करें तो यहाँ पर स्मॉल कैप कंपनी है, ज़्यादा इन्वेस्ट करना याद रखिएगा हमेशा खतरा रहता है, तो ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं करते। स्टॉक पीई की बात करें तो इसके पीई पे शेयर यहाँ पर चल रहा है, फेस वैल्यू पाँच का, ओके, स्प्लिट भी देता है, सब चीज़ यहाँ पर ऑलरेडी कंपनी दे चुकी है। आ, इसके अलावा मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें तो मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देख सकते हैं किस तरीके से शेयर अच्छे खासे तरीके से मल्टी बैगर हुआ, उसके बाद यहाँ पर गिरता हुआ नजर आया क्योंकि पूरी इंडस्ट्री में प्रॉब्लम थी।
अगेन ऊपर जाता हुआ नजर आ रहा है। क्या ये दोबारा उस लेवल पर जाएगा जिस लेवल पर यहाँ पर ये नजर आता है लगभग छह सौ सात सौ रुपए तक? तो हाँ जा सकता है, कोई यहाँ पर वो नहीं है। बट यहाँ पर कब हमें बाइंग करनी है, कब नहीं बाइंग करनी है, क्या अभी खरीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए, उससे रिलेटेड हम बातें करेंगे। तो यहाँ पर देखेंगे कंपनी, कंपनी की सेल्स देखेंगे ना, कंपनी की सेल्स काफी बेहतरीन है, कंसिस्टेंट ग्रोथ है और इस बार की भी सेल्स हाईएस्ट एवर थी। प्रॉफिट की बात करें तो लगभग लगभग यहाँ पर हाईएस्ट एवर ही ईयरली क्वार्टरली बेस पे प्रॉफिट आया था। इसके अलावा यहाँ पर ईयरली बेसिस पे बात करें तो एक कंसिस्टेंट ग्रोथ नजर आती है और पिछले बारह महीने में पाँच सौ बहत्तर करोड़ की सेल्स थी और नेट प्रॉफिट की बात करें तिरपन करोड़ रुपए का यहाँ पर प्रॉफिट है और कंपनी अच्छा खासा यहाँ पर ग्रोथ दिखा रही है। और जैसे जैसे यहाँ पर दिखा बातें हो रही है और भी ज्यादा ग्रोथ की auto ancillary as well as auto sector में, तो ये कंपनी ही है जो यहाँ पर परफॉर्म करके दिखाएगी। बट यहाँ पर ये सिक्लिकल होती है, कभी ज्यादा बिकते हैं कभी नहीं भी बिकते, तो उसके बेसिस पे भी आपको यहाँ पर देखना होगा। शेयर ऊपर नीचे जाता रहता है जो कि हम यहाँ पर देख चुके हैं। रिजर्व्स की बात करें, कंपनी के रिजर्व्स बेहतरीन है और डेट फ्री शेयर है। चालीस का यहाँ पर चालीस करोड़ रुपए यहाँ पर वर्किंग प्रोग्रेस में लगे हुए हैं, दो सौ चौहत्तर करोड़ रुपए इन्वेस्टमेंट और कैश की बात करें चौबीस करोड़ रुपए का कैश भी है। जो भी पैसा आता है बुक में दिखाई देता है। आरओसी यहाँ पर बारह के आसपास है। प्रमोटर्स की होल्डिंग एज इट इज बनी हुई है। तो देखिए हमें किससे सीखना चाहिए, हमें सीखना चाहिए यहाँ पर प्रमोटर्स से। जो प्रमोटर्स अपने शेयर को किसी भी हालत में नहीं बेचते, चाहे यहाँ पर शेयर नीचे जा रहे हो या ऊपर जा रहे हो, ओके कंपनी यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ परफॉर्म कर रही हो, ज्यादा अच्छा या नहीं कर रही हो, तो हमें इनसे सीखना चाहिए। ये प्रमोटर्स है ना, जितना ये लंबा रखते हैं ना ये शेयर, याद रखिए उन्हीं उनसे ज्यादा उनके जैसे अगर आप यहाँ पर शेयर को होल्ड करके रखते हैं तो पैसा अपने आप बनता है। और ऐसी कंपनी जहाँ पर प्रमोटर्स अपने शेयर बेच ही नहीं रहे, तो समझ लीजिए कुछ ना कुछ कंपनी में है और वो वेट कर रहे हैं बस राइट टाइम का, तो वो शेयर यहाँ पर भागता हुआ नजर आएगा। डीआईएस की बात करें, डीआईएस ने भी यहाँ पर थोड़ी सी हिस्सेदारी देखी है, लगातार घटाते हुए नजर आ रहे हैं। एफआईएस यहाँ पर है नहीं। और पब्लिक की बात करें, पब्लिक में भी आप देखेंगे तो लगभग वन पॉइंट सेवन सिक्स परसेंट की यहाँ पर हरिता ट्रेड एंड सर्विसेज के पास है। अदरवाइज सारी यहाँ पर शेयर ऑपरेटर और बड़े बड़े लोगों के पास है, लगभग तीस परसेंट के आसपास की हिस्सेदारी। तो हम अगर बात यहाँ पर करते हैं इस पर्टिकुलर शेयर की, तो देखिए ये शेयर ऑलरेडी ओवर बॉट जोन में चल रहा है, बहुत ऑलरेडी यहाँ पर भाग चुका है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि और नहीं भाग सकता, भाग सकता है, बट यहाँ पर रिस्क रिवॉर्ड रेशियो फेवरेबल नहीं होता। मैं हमेशा सिखाता हूँ कि यहाँ पर जब चीजें खरीदनी है तो आपको चीजें कहाँ खरीदनी है, नीचे लेवल पे खरीदनी है, ना कि ऊपर लेवल पे खरीदनी है। तो यहाँ पर चीजें यहाँ पर ऊपर ऑलरेडी जा चुकी है और ब्रेकआउट के लिए अगर हम देखें तो अगर ये आज का हाई <coughs> सॉरी 579 का 579 का अगर ये हाई आज के दिन में यहाँ पर क्रॉस करता है तो याद रखिए उस केस में एक अच्छी खासी यहाँ पर रैली दोबारा हो सकती है। पर तो 579 को इसे क्रॉस करना बहुत जरूरी है। उसके बाद ही यहाँ पर बाइंग का अगर कंफर्मेशन मिले, यहाँ पर वॉल्यूम अच्छे खासे दिखे, तो उस केस में आप, आपको बाइंग करनी है, अदरवाइज यहाँ पर अभी यहाँ पर बाइंग करना खतरे से खाली नहीं है। इसके अलावा अगर हम देखें तो हमने पहले यहाँ पर टारगेट बताए थे, तो उस टारगेट से यहाँ पर देखिए कब ये कप विद हैंडल पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा था। इसके बेसिस पे भी अगर हम बात कर लेते हैं तो कितने परसेंट के यहाँ पर टारगेट नजर आ रहे हैं, अगर वो टारगेट अचीव हो गए तो याद रखिए अभी शेयर ऊपर जान, जैसे टाल ब्रोज में, टाल ब्रोज में एक अच्छी खासी रैली हो रही थी, मैंने आपको चेताया था कि यहाँ पर आपको शेयर अभी नहीं खरीदना चाहिए। उसके बाद से ही शेयर यहाँ पर गिरना शुरू हुआ है और लगातार वहां से गिरता हुआ नजर आ रहा है। तो काफी लोग ऊपर के लेवल पे यहाँ पर डेफिनेटली फंसे होंगे। और देखिए ये जो टारगेट है ना, पूरा का पूरा टारगेट अचीव होता हुआ नजर आ रहा है। तो अभी यहाँ पर बाइंग की कोशिश मत करिए, शेयर भाग लिया है। जो चीजें ऊपर जाती है वो नीचे भी आती है, तो याद रखिएगा ये शेयर फिर नीचे आएगा, नीचे आएगा, अच्छे रिजल्ट आएंगे, तो रिजल्ट देखिएगा सबसे पहले। ओके, अच्छे रिजल्ट आते हैं, शेयर नीचे आता है, ओके, तो एक मौका दोबारा देगा, थोड़ा सा कंसोलिडेट करेगा और उसके बाद ये शेयर दोबारा भागेगा और दोबारा भाग के फिर उसके बाद जो टारगेट बनाएगा ना, तो यहाँ पर याद रखिए एक अच्छा खासा टारगेट नजर आएगा। और वो टारगेट क्या नजर आएगा, वो टारगेट यहाँ पर बनता हुआ नजर आएगा, reverse head and shoulder pattern. और उसके बाद जो टारगेट नजर आएगा वो यहाँ पर एक बेहतरीन टारगेट नजर आएगा, जो कि इसे कहाँ तक ले जाएगा, इसे एक तो ऑल टाइम हाई तक ले जाएगा, जो कि कितना है लगभग लगभग साढ़े छः सौ सात सौ रुपये के आसपास है, बट वो चीज़ें यहाँ रुकने नहीं वाली। फिर ये जो टारगेट जो अचीव होंगे ये थाउजेंड रुपीज़ तक के लेवल के होंगे। तो बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, यहाँ सारी सारी चीज़ें आप यहाँ पर देख सकते हैं। थाउजेंड यहाँ पर आ रहा है और ये सात सौ पाँच को भी क्रॉस करेगा, फिर धीरे धीरे क्रॉस करेगा, बट अभी खरीदने का कोई मौका नहीं, यहाँ पर मौका मेरे हिसाब से नहीं है। वीडियो अच्छी लगे लाइक करना, कमेंट करना। और यहाँ पर हम देखिए जब जब इस तरीके की बार्स बनी है ना, बड़ी बड़ी बार्स बनी है, तो चीजें ऊपर जरूर गई है, ऊपर जाने का नीचे भी आई है। यहाँ पर देखिए ये ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, कंसोलिडेट ऊपर गया, कंसोलिडेट किया, फिर नीचे आया, कंसोलिडेट किया, ऊपर गया, तो दोबारा ऊपर गया है, नीचे आएगा, कंसोलिडेट करेगा, फिर यहाँ पर खरीदने का मौका मिलेगा। तो चीजें इसी तरीके से आपको देखनी है, सीखनी है, पास्ट की हिस्ट्री से सीखना है। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना, जितना हो सके सब्सक्राइब करना और सपोर्ट करने की कोशिश करिएगा। एज वेल एज इस पर्टिकुलर नंबर पे आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। So thank you so much, God bless.